हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा बम्पर भर्ती का ऑफिशियली नोटिफिकेशन निकाला गया है बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए। तो यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा। अगर आप फ्रेशर हैं, बिल्कुल आप एलिजिबल हैं, इसको अप्लाई कर सकते हैं। ऑयल इंडिया लिमिटेड आपका एक पब्लिक सेक्टर यूनिट के कैटेगरी में आता है, पीएसयू की कैटेगरी में ही आता है। और यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली है उसके अंदर विदाउट गेट स्कोर कार्ड आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर किसी बच्चे ने गेट का फॉर्म यहाँ पे नहीं फिल किया है तो भी यहाँ पे एलिजिबल है, क्योंकि जो सिलेक्शन आपका रहेगा वो आपका सीबीटी एग्जाम के बेस पे आपको देखने को मिलेगा। पूरा पैटर्न आपको बताऊंगा कि सीबीटी एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग होगा कि नहीं होगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, क्या सिलेबस रहेगा, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और ये आपका एक परमानेंट Job आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें आपका सैलरी बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। स्टार्टिंग जो सैलरी रहेगा वो आपका पिचहत्तर हज़ार रुपये पर महीने के हिसाब से सैलरी आपको देखने को मिलेगा। एक सरकारी नौकरी आपको देखने को मिल जाती है। इवन यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, किसी भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, आप इसके लिए एलिजिबल हैं। एंड यहाँ पे आपका पोजीशन रहेगा इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। लगभग सारी ब्रांच यहाँ पे कवर की गई है। तो कैसे आपको अप्लाई करना है उस प्रोसेस के बारे में देख लेते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले फिजिक्स वाला लेकर आए यहाँ पे गेट वाला, और गेट वाला ने रिसेंटली न्यू बैचेस लॉन्च किए हैं। अगर आप गेट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, 2024 आपका टारगेट है, तो यहाँ पे आप टेस्ट सीरीज़ को भी परचेज़ कर सकते हैं। इसका प्राइस दो सौ निन्यानवे रुपये से शुरू किया गया है। और इनके द्वारा जो पहला बैच लॉन्च किया गया है पराक्रम गेट 2025 बैच, ये बैच रहेगा यहाँ पे C S and D A वालों के लिए। टारगेट रहेगा गेट 2025 का, प्राइस रहेगा मात्र नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। और अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करते हैं एन डब्ल्यू फाइव हंड्रेड, तो आपको इंस्टेंट पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। अगला बैच रहेगा पराक्रम बैच। इस बैच में आपको E S C plus GATE plus P S U की प्रिपरेशन करवाने वाले हैं। टारगेट रहेगा 2025 का और ये बैच ऑल ब्रांच में अवेलेबल है। प्राइस रहेगा मात्र तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। कूपन कोड यूज़ करेंगे तो आपको इंस्टेंट पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मिल जाता है। अगला बैच रहेगा श्रेष्ठ बैच सी। ये बैच रहेगा कंप्यूटर साइंस वालों के लिए। इसमें आपको गेट की प्रिपरेशन करवाने वाले हैं, पीएसयू की प्रिपरेशन करवाने वाले हैं और आपकी प्लेसमेंट प्रिपरेशन करवाने वाले हैं। टारगेट रहेगा 2026 का, प्राइस रहेगा मात्र सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। कूपन कोड यूज़ करेंगे तो इंस्टेंट पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट आपको मिल जाता है। अगला बैच रहेगा श्रेष्ठ बैच बी।
इस बैच में ESC plus GATE plus PSU की प्रिपरेशन करवाने वाले हैं और इसका टारगेट 2026 का रहेगा। प्राइस रहेगा मात्र सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। कूपन कोड अगर आप यूज़ करेंगे तो इंस्टेंट पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगला बैच रहेगा पराक्रम बैच बी। ये बैच के अंदर आपको गेट 2025 की प्रिपरेशन करवाई जाएगी और इसका प्राइस रहेगा मात्र छः हज़ार छः सौ रुपये। कूपन कोड अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको इंस्टेंट पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मिल जाता है। साथ ही साथ फिजिक्स वाला दे रहा है यहाँ पे गेट खजाना गेट 2025 और 2026 बैच पर जस्ट इसका प्राइस रहेगा थ्री ट्रिपल नाइन, तो आप इसको भी परचेज कर सकते हैं। और इन सभी बैचेज में आपको लेक्चर प्लानर देखने को मिल जाता है, टेस्ट प्लानर आपको देखने को मिल जाता है। इनके बैच वाले नोटिस सेक्शन के अंदर क्लासेस जो लगेगी मंडे टू फ्राइडे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको MCQ, MSQ, next type जो क्वेश्चन रहेंगे वो गेट के पैटर्न पे बेस्ड आपको देखने को मिल जाते हैं। लाइव लेक्चर आपको देखने को मिलेंगे इंडिया की बेस्ट फैकल्टी के द्वारा। साथ ही साथ टॉपिक वाइज यहाँ पे प्रैक्टिस शीट आपको मिल जाती है, रेगुलरली आपका टेस्ट आपको देखने को मिल जाता है, डाउट सॉल्विंग क्लासेस आपको देखने को मिल जाती है। इवन यहाँ पे इन्होंने डाउट इंजन बना रखा है तो आप अपने डाउट भी वहाँ पे पूछ सकते हैं। और आपको जो पीवाईक्यू मिलेगा वो आपको एक क्विज फॉर्मेट में मिलेगा जो कि वीडियो सॉल्यूशन के साथ आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। साथ ही साथ अगर आप गेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप टॉपिक वाइज अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेना चाहते हैं तो वो जो कि ऑल सब्जेक्ट में अवेलेबल है और इसके अंदर आपको 2008 से लेकर 2023 तक के सारे क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे सबसे बढ़िया बात है कि इसके अंदर आपको एक वीडियो सॉल्यूशन भी देखने को मिलेगा। हर क्वेश्चन का अलग अलग वीडियो सॉल्यूशन आपको देखने को मिल जाता है। क्यूआर कोड को स्कैन करके आप वीडियो सॉल्यूशन भी देख सकते हैं। सारे लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, वहां पे क्लिक करके फिजिक्स वाला ऐप को डाउनलोड कर लेना और मेरा कूपन कोड लगाना मत भूलना एन डब्ल्यू फाइव हंड्रेड, तो आपको इंस्टेंट पाँच सौ रुपये का और डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे, पीडीएफ काफ़ी बड़ा है। देखिए यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है ऑल इंडिया लिमिटेड के द्वारा ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी किया है। टॉप पे यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर जारी कर दी है और ये आपका नोटिफिकेशन का डेट मेंशन कर रखा है 5 जनवरी 2024 का ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन निकाला गया है, जिसके अंदर बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा। एक परमानेंट Job आपको देखने को मिलेगा। सैलरी जो आपका रहेगा पिचहत्तर हज़ार रुपये पर महीने के हिसाब से देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल विदाउट गेट स्कोर कार्ड आप यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। ऑल ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है। सीबीटी एग्जाम आपका होगा और उसी एग्जाम के बेस पे आपका सिलेक्शन देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आपकी जो Job पोस्टिंग रहेगी वो आसाम के अंदर होने वाली है। तो यहाँ पे आपका Job लोकेशन आसाम का देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और टॉप पे यहाँ पे पूरा इन्होंने चार्ट मेंशन कर रखा है, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। जिन वैकेंसी के अंदर एक्सपीरियंस नहीं मांगा उन्हीं को हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे आपका पोस्ट नेम और पोस्ट कोड मेंशन कर रखा है, number of vacancy detail mention कर रखी है, क्या सैलरी रहेगा उसके बारे में बता रखा है, अपर एज लिमिट के बारे में बता रखा है जो कि आपका 29 जनवरी 2024 तक काउंट होगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बता रखा है और यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए वैकेंसी के बारे में डिटेल से दे रखा है। पहली जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे सीनियर ऑफिसर के पदों के पदों के लिए वैकेंसी है, जिसमें इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी निकाली गई है और यहाँ पे टोटल वैकेंसी 10 आपको देखने को मिलेगी। आपका सैलरी साठ हज़ार रुपये से लेके एक लाख अस्सी हज़ार रुपये पर महीने के हिसाब से देखने को मिलेगा। एज लिमिट रहेगा यूआर का 27 ईयर और अगर आप ओबीसी कैंडिडेट है तो 30 साल तक इसको अप्लाई कर सकते हैं। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 32 ईयर तक दे रखा है। अगर आप में से किसी भी बच्चे ने इलेक्ट्रिकल ब्रांच में डिप्लोमा कर रखा है मिनिमम चार साल का और 60 परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट है, वो यहाँ पे एलिजिबल है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के अलावा ये जो इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स है, इलेक्ट्रिकल एंड कम्युनिकेशन engineering है, या फिर आपकी ब्रांच इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन है, तो यहाँ पे उसको इंक्लूड नहीं किया गया है, उस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगली वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे आपका जो रहेगा, जो कि इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी है, इन्वायरमेंट के अंदर निकाली गई है। ओबीसी कैंडिडेट के लिए वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिलेगी और आपका एज लिमिट मेंशन कर रखा है। किसी ने डिग्री कर रखा है यहाँ पे बी बी टेक इन्वायरमेंट के अंदर, वो इसको अप्लाई कर सकता है। पैंसठ परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट होना जरूरी है। नेक्स्ट वैकेंसी देखने को मिलेगी फायर एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट में ग्यारह वैकेंसी निकाली गई है और यहाँ पे आपका जो एज लिमिट रहेगा सत्ताईस साल रहेगा यूआर और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए, बाकी रिलैक्सेशन मिल जाता है। अगर आप में से किसी भी बच्चे ने बैचलर डिग्री कर रखा है सेफ्टी एंड फायर के अंदर मिनिमम चार साल का और 65 परसेंट का क्राइटेरिया है, वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी सीनियर ऑफिसर मैकेनिकल डिपार्टमेंट में, जॉब कोड यहाँ पे M E zero eight mention कर रखा है। इकतालीस वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है और यहाँ पे आपका एज लिमिट सत्ताईस साल का रहेगा, काफ़ी कम है लेकिन सत्ताईस साल तक के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं, यूआर और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट। बाकी यहाँ पे अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो तीस साल तक, एसएसटी कैंडिडेट हैं तो थर्टी टू ईयर तक इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप में से किसी भी बच्चे ने बैचलर डिग्री कर रखा है मैकेनिकल ब्रांच में, वो इसको अप्लाई कर सकता है। पैंसठ परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए। मैकेनिकल के अंदर मैकेनिकल वाले ही एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी देखने को मिलेगी सीनियर ऑफिसर आईटी ब्रांच के अंदर निकाली गई है। बी बी टेक कर रखा है अगर आपने कंप्यूटर साइंस में या फिर आईटी में पैंसठ परसेंट के साथ आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा, बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। सैलरी आपका साठ हज़ार रुपये से लेके एक लाख अस्सी हज़ार रुपये के बीच में देखने को मिलेगा।
अगली वैकेंसी रहेगी senior officer electronics and communication branch में, इसमें एज लिमिट सत्ताईस साल का रहेगा। और अगर आप में से किसी बच्चे ने यहाँ पे बैचलर डिग्री बी बी टेक कर रखा है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में या फिर टेलीकम्युनिकेशन में पैंसठ परसेंट के साथ, वो उसको अप्लाई कर सकते हैं। ये जो ब्रांच मेंशन कर रखी है वही यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। सैलरी साठ हज़ार रुपये से लेकर एक लाख अस्सी हज़ार रुपये के बीच में आपको देखने को मिलेगा। अगली वैकेंसी है सीनियर ऑफिसर पेट्रोलियम के अंदर, जिसमें आपका एज लिमिट ट्वेंटी नाइन ईयर दिया गया है। अगर आप यहाँ पे मास्टर डिग्री अगर आपने कर रखी है पेट्रोलियम इंजीनियरिंग के अंदर, आप इसको बड़े आराम से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे साठ परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए, मास्टर डिग्री आपकी दो साल की होनी ज़रूरी है। और भी बहुत सारी वैकेंसी एच आर वालों के लिए, जियोलॉजिस्ट वालों के लिए, अगर आपका क्राइटेरिया यहाँ पे सेट बैठ रहा है तो इसको अप्लाई कर देना। नेक्स्ट वैकेंसी रहेगी यहाँ पे सीनियर ऑफिसर एचएससी डिपार्टमेंट में, जिसमें साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार रुपये के बीच में आपका सैलरी रहेगा। बी बी टेक कर रखा है अगर आपने इन्वायरमेंट के अंदर चार साल का पैंसठ परसेंट के साथ, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है यहाँ पे एनी ब्रांच के अंदर किसी भी ब्रांच में, और आपने मास्टर डिग्री कर रखी है दो साल की इन्वायरमेंट में, आप इसको बड़े आराम से अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस यहाँ पे इन्होंने किसी भी टाइप का नहीं मांगा। और भी वैकेंसी है जिसको आप अच्छे से देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एक्सपीरियंस डिटेल के बारे में, जो कि इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिया डायरेक्टली, लेकिन जो फ्रेशर की वैकेंसी थी उन्हीं को हमने डिस्कस किया है। सिलेक्शन जो आपका रहेगा यहाँ पे वो आपका दो फेज़ रहेंगे। फेज़ फर्स्ट रहेगा जिसमें आपका सीबीटी एग्जाम रहेगा, हंड्रेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पे वेटेज इसका 85% देखने को मिलेगा। पेज जो सेकंड रहेगा उसमें आपका पीआई होगा, पर्सनल इंटरव्यू, 15% वेटेज इसका रहेगा। तो 85 और 15 आपका 100% के हिसाब से आपका मेरिट लिस्ट बनेगा। आपको यहाँ पे अगर सीबीटी एग्जाम बढ़िया हो जाता है तो आपका इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। जो कैंडिडेट यहाँ पे इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट होते हैं उनको इंटरव्यू देना पड़ेगा, जिसका वेटेज 15% है, उसके हिसाब से दोनों का मिला के आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी और यहाँ पे आपको उसी के हिसाब से अपना सिलेक्शन करवाना पड़ेगा, जो कि यहाँ पे सारी चीज़ें मेंशन कर रखी है। इंटरव्यू यहाँ पे क्रैक होने के बाद फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, उसके बाद डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, फाइनली आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। ज्वाइनिंग आपको यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया में मिल सकती है, या फिर जो आपका ऑयल इंडिया लिमिटेड का प्लांट है आसाम के अंदर, वहाँ पे भी आपकी ज्वाइनिंग हो सकती है, रिलोकेट आपको होना पड़ेगा। उसके अलावा अगर बात करते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, जैसे कि अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए ये अप्लाई लिंक यहाँ पे दे रखा है, ये लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पाँच जनवरी से अप्लाई होना प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट रहेगा 29 जनवरी दो तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का प्रोसेस मैं आपको इसी वीडियो के अंदर अभी बता दूंगा, तो उसको देखते हुए आप बड़े आराम से अप्लाई कर देना। ऑनलाइन पेमेंट यहाँ पे आपको करना पड़ेगा। जो कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं उनको ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा। कितना पेमेंट करना है उसके बारे में यहाँ पे इन्होंने बताया नहीं है। अगर आपको कोई डाउट है तो यहाँ पे आप आप कॉल कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, नंबर यहाँ पे इन्होंने दे रखे हैं। इंपॉर्टेंट डेट के बारे में अगर हम बात करें तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पे पाँच जनवरी से स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट रहेगा यहाँ पे 29 जनवरी 2024 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अप्लाई प्रोसेस को हम देख लेते हैं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। देखिए यहाँ पे वैसे स्क्रीनशॉट के साथ इन्होंने पूरा डिटेल से बता रखा है। आप इस स्क्रीनशॉट को देखते हुए डायरेक्टली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपको इसी वीडियो के अंदर आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा, लिंक उसको डाउनलोड कर लेना। ये नोटिफिकेशन डाउनलोड होने के बाद इन्होंने जो प्रोसेस बता रखा है उसका फॉलो करते हुए अप्लाई कर सकते हैं। फिर भी मैं आपको अप्लाई करके दिखा देता हूँ। ये जो लिंक है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा टैब ओपन हो जाएगा जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, उस प्रोसेस के बारे में, नोटिफिकेशन को डाउनलोड कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ यहाँ पे इनके ऑफिशियली वेबसाइट पे, या फिर आप खुद भी गूगल पे सर्च कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे गूगल आपको ओपन करना है, ऑयल इंडिया लिखना है, यहाँ पे साइड में आपको एक सर्च का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जो करंट ओपनिंग वाला सेक्शन ओपन होगा आपको डायरेक्टली इस पे जाना है, ठीक है। ऑफिशियली वेबसाइट पे नहीं जाना है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जो ये करंट ओपनिंग वाला सेक्शन है इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये टैब ओपन हो जाएगा जो कि आपको अभी स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। वैसे मैंने इसी टैब का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दोनों जगह दे रखा है। आपके सामने यहाँ पे करंट ओपनिंग जितनी भी निकाली गई है ऑयल इंडिया के द्वारा वो सारी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। और आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे टॉप पे दिखेगा जो ये फर्स्ट नंबर नोटिफिकेशन है, ये आपको दिख जाएगा। और यहाँ पे आपको क्या करना है, डायरेक्टली ये आपका अप्लाई लिंक इन्होंने दे रखा है और इसका जो लास्ट डेट रहेगा वो यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि 29 जनवरी 2024 इसका लास्ट डेट यहाँ पे देखने को मिलेगा। उनतीस जनवरी तक आप इसको डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नोटिफिकेशन को डाउनलोड कैसे करना है, ये जो अप्लाई लिंक दी है आपको सिंपली इस पर क्लिक करना पड़ेगा। इस पर क्लिक करेंगे वापस से एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा, स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि आपको देखने को मिलेगा डाउनलोड एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो ये जो एडवर्टाइजमेंट अभी हमने डिस्कस किया था वो आपके मोबाइल में, लैपटॉप में, पीसी में, टैबलेट में जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसमें डायरेक्टली फाइल मैनेजर में डाउनलोड हो जाएगा। उसको ओपन करके आप अच्छे से रीड आउट कर सकते हैं। ये तो रही एडवर्टाइजमेंट कैसे डाउनलोड करना है। उसके बाद अब अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए सिंपली यहाँ पे आपको रजिस्टर नाउ का बटन है, इस पर क्लिक करके आपको अप्लाई करना पड़ेगा। कोई डाउट है तो यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। साढ़े नौ बजे से लेके इवनिंग को छः बजे तक, सैटरडे संडे यहाँ पे ऑफ रहता है जो कि यहाँ पे है। और यहाँ पे कोई क्वेरी है, सपोर्ट चाहिए तो नंबर दे रखे हैं और यहाँ पे इन्होंने एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है, जो भी डाउट है पूछ सकते हैं। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे सिंपली नीचे एक बटन दे रखा है रजिस्टर नाउ का, उस पर आपको करना है क्लिक। क्लिक करेंगे, वेरिफिकेशन डिटेल यहाँ पे दे रखा है पूरा, यहाँ पे इन्होंने बोल रखा है। जैसे कि आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है और यहाँ पे सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करके आपके मोबाइल में एक ओटीपी आएगा, वो आपको मिलेगा, उसको यहाँ पे डाल देना है। ये एक बॉक्स दे रखा है इसमें और यहाँ पे वेरीफाई वाला बटन है, इस पे क्लिक करके आप वेरीफाई करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी को डालना है और यहाँ पे सेंड ओटीपी वाला बटन है, इस पे क्लिक करना है। आपके जो ईमेल आईडी है जो आपने यहाँ पे डाली है उस ईमेल आईडी पे ईमेल आएगा, एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, उसको आपको नोट डाउन करके यहाँ पे डाल देना है। वेरीफाई वाला बटन है, इस पर क्लिक करके आप वेरीफाई करवा सकते हैं। और यहाँ पे प्रोसीड वाला बटन है, इस पर क्लिक करके आप अपना फॉर्म यहाँ पे कंटिन्यू फिल कर सकते हैं। तो ये तो आपका पूरा प्रोसेस है। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको Job की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी Job आप सर्च कर रहे हैं। ऑल the very best, जय हिंद।